हेलो मेरे प्यारे छात्र छात्राओं, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल राइज स्टडी पे। और जैसा कि आप लोग देख चुके हैं थंबनेल में, जो यहाँ पे जो हम आपको Class 10th का जो है Sanskrit सब्जेक्ट का टॉप टेन प्रश्न जो है बताने वाले हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण ही नहीं अत्यंत महत्वपूर्ण बनने जा रहा है। तो देखिए, इसमें हम आपको लगभग लगभग दस प्रश्न ऐसे बताएंगे जो परीक्षा में पूछने का जो चांस है वो लगभग लगभग सौ परसेंट है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, स्किप तो नहीं कीजिएगा। तो देखिए, पहला प्रश्न जो है लिए हम पटना के मुख्य दर्शनीय स्थलों के नाम लिखिए। देखिए, ये प्रश्न जो है बार बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए हम आपके लिए लेके आए हैं। तो पटना के मुख्य दर्शनीय स्थल के नाम आपको पता होगा, फिर भी हम यहाँ पे बताने का कोशिश कर रहे हैं। कह रहा पटना के मुख्य दर्शनीय स्थल निम्नलिखित है। तो क्या सब है यहाँ पे बात करते हैं। गोलघर, तारामंडल, जैविक उद्यान, उच्च न्यायालय, सचिवालय, गुरुद्वार और जो है जो नया में बना है ग्लास ब्रिज भी बन के तैयार है, आप लोग जाके देख सकते हैं, इत्यादि इत्यादि। ये सब जो है पटना के दर्शनीय स्थल है। तो दोस्तों आप लोग जो है प्रश्न संख्या एक समझ गए होंगे। दो नंबर देखते हैं। प्रश्न दो नंबर का प्रश्न जो है आप लोगों को जो कह रहा है, देखिए दो नंबर का प्रश्न कह रहा है चारों आलसियों के वार्तालाप को अपने शब्दों में लिखें। चलिए, तो यहाँ पे जो है हम चारों आलसी जो था, ये प्रश्न जो है आप लोगों को लिया गया है अलस कथा से। कहाँ से? अलस कथा से लिया गया है। अलस कथा के लेखक कौन है? विद्यापति जी हैं। देखिए, चारों आलसी निश्चय ही अपने आलसपन को सिद्ध कर रहे थे। इसमें जो चारों आलसी जो है, जब वहाँ पे जो है उनको जो है एक रूम में रख के आग लगा दिया गया रूम में, तो चारों आलसी जो है निश्चय ही जो है अपने आलस आलसपन को सिद्ध कर रहे थे ना। एक ने मुंह ढक कर कहा, अरे हल्ला कैसा है। पहला आलसी जो है मुंह ढक के कहा कि जी हल्ला कैसा हो रहा है। तो दूसरा आलसी कहा कि लगता है कि इस घर में क्या हो गया है, आग लग गई है, इस घर में आग लग गई है। और उसके बाद तीसरा आलसी जो कहता है वो सुनिए। तीसरे ने कहा, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं जो इस घर को पानी से भीगे कंबल से ढक सके। मतलब तीसरा आलसी कहता है जो कोई कोई ऐसा दयावान व्यक्ति है क्या जो जो कंबल से जो है भीगा हुआ कंबल से जो है इस घर को ढक सके ताकि आग जो है बुझ जाए ना।
और देखिए तीसरा आलसी, चौथा आलसी क्या कहता है, तो चौथे आलसी ने कहा अरे बचाल कितनी बात करते हो, चुपचाप चुपचाप क्यों नहीं रहते। तो चौथा आलसी कहता है कि जो चुपचाप क्यों नहीं रहते हो, बहुत हल्ला करते हो तुम लोग, ठीक है। तो इस प्रकार जो है चारों आलसी का वार्तालाप इसमें हम आपको बता दिए हैं। तो यहाँ पर आप लोग जो है दो प्रश्न समझ गए हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट जो है आप ले सकते हैं। आगे हम बात करते हैं तीन नंबर प्रश्न पे। तो चलिए तीन नंबर का प्रश्न यहाँ पे हम ले लिए हैं। तो तीन नंबर का प्रश्न कह रहा है जो अलस कथा का क्या संदेश है। तो देखिए अलस कथा का जो है हमें संदेश है, क्या संदेश है अलस कथा से हमको क्या संदेश मिलती है, क्या शिक्षा मिलती है, वो बताने वाले हैं। देखिए करा अलस कथा का संदेश है कि आलस्य एक महान रोग है। मतलब ये कि जी अलस कथा पाठ में जो हम पढ़े हैं उससे हमको संदेश मिलता है कि जो आलस्य जो है एक महान रोग है, ठीक है। जीवन में विकास के लिए व्यक्ति का कर्मठ होना अत्यंत आवश्यक है। जीवन में कोई भी व्यक्ति के विकास के लिए जो है व्यक्ति का जो है कर्मठ होना अत्यंत आवश्यक है। उसके बाद देखिए करा आलस्य शरीर में रहने वाला महान शत्रु है ना। आलस्य जो है शरीर में रहने वाला बहुत बड़ा शत्रु है, जिससे अपना परिवार तथा समाज का विनाश अवश्य हो जाता है ना। मान लीजिए जो व्यक्ति जो है आलसपन ज़्यादा करेगा, जिसके शरीर में आलसी आलसीपन ज़्यादा रहेगा, न वो अपने समाज का विकास कर पाएगा, न ही अपने परिवार का विकास पर विकास जो है कर पाएगा। तो इस प्रकार आप जो है तीन नंबर प्रश्न तो समझ गए होंगे ना। चलिए चार नंबर प्रश्न पे बात कर लेते हैं। आप लोगों को इधर दिया हुआ है चार नंबर प्रश्न कर रहा है पंडिता क्षमा राव की प्रमुख कृतियों के नाम लिखे। तो पंडिता क्षमा राव जो है वो जो कृति लिखी हैं उन पे हम बात करते हैं। देखिए करा Sanskrit साहित्य में आधुनिक समय की लेखिकाओं में पंडिता क्षमा राव अति प्रसिद्ध है ना। Sanskrit साहित्य की अगर बात किया जाए तो आधुनिक समय में जो है पंडिता क्षमा राव जो है बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। उसके बाद जो है देखिए उनकी रचना की बात करते हैं। शंकर शंकर चरितम उनकी अनुपम रचना है ना। शंकर चरितम उनकी जो है बहुत सुंदर रचना है। गांधी दर्शन से प्रभावित होकर उन्होंने सत्याग्रह गीता, ठीक है, यानी कि गांधी दर्शन से प्रभावित होकर जो है जो पंडिता क्षमा राव जो है सत्याग्रह गीता जो है लिखी थी ना। उसके बाद जो है मिराल हरि, कथा मुक्तवाली, मुक्तावली, ग्राम्य ज्योति आदि रचनाएं की हैं। ये सब जो है किनकी रचना है? पंडिता क्षमा राव की। तो चलिए आगे पाँच नंबर प्रश्न पे बात कर लेते हैं। पाँच नंबर प्रश्न है संस्कार मौलिक अर्थ क्या है, यानी कि संस्कार का जो है दोस्तों मौलिक अर्थ क्या है। यहाँ पे हम का छूट गया है, आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे संस्कार का मौलिक अर्थ है जो व्यवस्था हमें समुचित रूप से व्यवस्थित करे, मतलब कि वैसा वैसी व्यवस्था जो हमको मौलिक रूप से जो है मौलिक रूप से जो है एक तरह से मान लीजिए जो व्यवस्थित करता है, समुचित रूप से व्यवस्थित करता है, उसको हम संस्कार संस्कार का क्या कहते हैं, मौलिक व्यवस्था कहते हैं। मौलिक अर्थ वही हुआ संस्कार का। तो इस प्रकार आप जो है पांच प्रश्न जो है इसमें समझ गए हैं। चलिए आगे हम छः नंबर प्रश्न पे बात करेंगे। छः नंबर प्रश्न है आप लोगों का इधर, ठीक है। छः नंबर प्रश्न देख लेते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है छः नंबर, बार बार एग्जाम में पूछा गया है। चलिए कह रहा है राम प्रवेश राम का घर कैसा था और कहाँ था। तो दोस्तों ये बात तो आपको पता होगा, राम प्रवेश राम का घर जो है, घर जो है फूस से बना हुआ झोपड़ी का था और झोपड़ी का था, जो कहाँ स्थित था, भीखन टोला में स्थित था। और ऑब्जेक्टिव में भी आप लोगों का पूछेगा जो राम प्रवेश राम का घर कहाँ था, तो भीखन टोला में था, ठीक है। चलिए सात नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। कह रहा स्वामी दयानंद ने समाज के उद्धार के लिए क्या किया। तो स्वामी दयानंद जो है समाज के उद्धार के लिए क्या क्या किए, उस पर हम बात कर लेते हैं थोड़ा। कह रहा स्वामी दयानंद ने समाज के उद्धार के लिए स्त्री शिक्षा पर बल दिया। किस पे? स्त्री शिक्षा पे बल दिए कौन? स्वामी दयानंद। और विधवा विवाह हेतु समाज को प्रोत्साहित किया, और जो है विधवा विवाह हेतु जो है समाज को जो है प्रोत्साहित करने का काम किए। उन्होंने बाल विवाह समाप्त करने वाले समाप्त करवाने, मूर्ति पूजा का विरोध और छुआछूत समाप्त करने का प्रयत्न किया। मतलब कि समाज उद्धार के लिए, ठीक है, सामाजिक कल्याण के लिए जो है स्वामी दयानंद जो है स्त्री शिक्षा पे बल दिए, विधवा विवाह को जो है विधवा विवाह हेतु जो है समाज को प्रोत्साहित किए, बाल विवाह को भी समाप्त करने की कोशिश किए, मूर्ति पूजन जो हो रहा था मूर्ति पूजन का भी विरोध किए, छुआछूत का भी विरोध किए। तो यही सब काम जो है समाज कल्याण के लिए स्वामी दयानंद जी ने किया। चलिए आठ नंबर का प्रश्न पे बात कर लेते हैं। आठ नंबर का प्रश्न आप लोगों का, विश्व शांति का सूर्योदय कब होता है? तो विश्व शांति का सूर्योदय कब होता है दोस्तों, बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो इसका आंसर हम आप लोगों को बता रहे हैं अभी। कह रहा है जब विभिन्न देश संकट की घड़ी में एक दूसरे की मदद करते हैं, आपदा के समय सहायता राशि और सामग्रियां प्रदान करते हैं, तब विश्व शांति का सूर्योदय होता है। बात समझ में आ गया होगा। यानी कि जब विभिन्न देश संकट में हो कोई देश, तो लगभग लगभग सभी देश जो है आपदा के समय जो है एक दूसरे को मदद करेंगे, सहायता सामग्री पहुंचाएंगे, ठीक है। तो उसको हम क्या कहेंगे, विश्व शांति का सूर्योदय कहेंगे। तब हम मान लेंगे जो ऐसा जो है विश्व शांति का सूर्योदय हो चुका है। तो इस प्रकार आप जो है इस वीडियो में अभी तक जो है छः सात आठ प्रश्न देख चुके हैं। आगे हम बात करेंगे नौ दस पे। तो चलिए आगे हम ले लिए हैं, इधर प्रश्न ले लिए हैं, आप लोगों को थोड़ा सीधा कर लेते हैं। हम्म।
नौ नंबर का प्रश्न है, नदियाँ जो है समुद्र में कैसे मिलती है दोस्तों? नदियाँ जो है ऑब्जेक्टिव में बार बार ये प्रश्न पूछा जाता है, जो नदियाँ जो है क्या छोड़ के समुद्र में मिल जाती हैं? तो नदियाँ अपने नाम और रूप को त्याग कर समुद्र में मिल जाती है। सीधा सिंपल सा आंसर है, नदियाँ समुद्र में कैसे मिलती है? तो नदियाँ अपने नाम और रूप को त्याग कर समुद्र में मिल जाती हैं। चलिए दस नंबर का प्रश्न करा करा वेद कितने हैं, सभी के नाम लिखे। तो वेद जो है दोस्तों चार है। कितना है? चार है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। कौन कौन वेद है दोस्तों? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। कभी कभी जो है ऑब्जेक्टिव में पूछेगा जो वेद की संख्या कितनी है, तो आप लोग ध्यान में रखिएगा वेद की संख्या चार है। ठीक है, क्या क्या है चार वेद? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। आगे देखते हैं, आगे का प्रश्न है ग्यारह नंबर प्रश्न है, करा वेदांग कितने हैं? तो ये भी पूछेंगे, पूछने का चांस रहता है जो वेदांग कितने हैं, तो वेदांग जब पूछेगा ना जो कितना है, तो लिखेगा वेदांग जो है ना छः है। कितना है दोस्तों? छः। अब देखिए कौन कौन से वेदांग है, सभी का नाम हम लिख दिए यहाँ पे, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। ये जो है वेदांग है। वेदांग की संख्या कितनी है? छः। वेद की संख्या कितनी है? चार। आप लोग याद रखिएगा। तो इस प्रकार अभी तक जो है आप जो है टोटल ग्यारह प्रश्न जो है इस वीडियो में समझ चुके हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो वीडियो अगर पसंद आ रहा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनों के दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद, thank you, जय हिंद, जय भारत।